तो हमारी किसी सब्सक्राइब ने हमसे ही पूचा है एक्सल की अंदर अगर कॉलम छोड़ कर टोटल करना हो तो एक साथ कैसे कर सकते हैं जैसा कि यहां पर कॉंटिटी लिखिए प्राइज लिखिए एंट टोटल लिखाएं जी एश्टी लिखाएं एंट ग्राउंट टोटल तो दोस्तों कहने का मत्तब सब्सक्राइब यह है हम कॉंटिटी का टोटल ले लिए एक बार मैं और टोटल अमऌड ले ले और यहां पर ग्राउंट टोटल ठीक है मैं यहाँ पर yellow color कर देता हूँ जिससे हम total करेंगे ठीक है तो हम इस column को लेंगे second हम इस column को लेंगे और third पर इस column को लेंगे तो यह subscribe का कहना है कि बीच में यह row आ रहे हैं इनको हमको drop करना है और इनका एक बार में तीनों का totalize है तीनों line का हना तो कैसे करते हैं अगर ऐसी कोई value निकाल नहीं है एक्सल के अंदर तो जानने के लिए इस वीडियो कंटीनूज सुरूशी गलास तक जरूर दिखें नमस्कार दोस्तों आप दिख रहे हैं basic computer हिंदी तो दोस्तों यहाँ पर total निकाले के क्या करते हैं सबसे पहले आप कर्षार रखेंगे जहां आपको total निकालना है तो आपको जहां निकालना है वहां कर्षार की मुझे यहां डालना है total पे amount पे ठीक है यह एक्जामपल वीडियो एक तरह का ठीक तो यहां पर हम equal दवाएंगे equal दबाने के बाद आपको यहाँ पर sum लिखना है sum लिखने के बाद आप bracket लगाएंगे bracket लगाने के बाद आप select करेंगे उस column की जिसका total निकालना है तो यहाँ पर पहला column हमने select किया और यहाँ पर comma लगाया and second हमने select किया और यहाँ पर comma लगाया and third select किया प्रेगट आपको close कर देना है और अजैसे इंटर दबाएंगे तो हीह कॉलम की माउंट और इस कोलम की अमाउंट और इस कोलम की माउंट तीनों की और चेंजिस करूं तो सभी में देखी नीचे टोटल में भी चेंजिस हो रहा है हना तो यहां पर आप सम की हेल्प से कॉमा लगा लगा कर इस तरह टोटल निकाल सकते एक कॉलम छोड़ कर हना तो एक सब्सक्राइब की एक वीडियो थी अगर इस तरह के कोश्चन आपके बन आया है तो आप हमसे पूजिए आपके लिए हम सेपरेट वीडियो बनाएंगे आई होप आपके वीडियो काफी हेलफुल लगा दोस्तों से तरह की हेलफुल वीडियो के लिए मारे चिर्प बने रहे हो के फ्रेंटेंग साथ बाई बाई